Hello everyone, welcome to Anthro World Education. So in this lecture we are going to discuss about the topic Indian village, जो कि Anthropology paper 2 का टॉपिक नंबर 5.1 है और यह टॉपिक Indian village का पार्ट 3 है। हमने पिछले वीडियोस में दो पार्ट कवर कर चुके हैं, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं और उन दो पार्ट्स को वहाँ से कवर कर सकते हैं। तो इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे traditional and changing patterns of settlement and intercaste relations, agrarian relations in Indian villages, impact of globalization on Indian villages. तो आइए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे traditional and changing patterns of the settlement and intercaste relations को। तो इसके इंट्रोडक्शन को सबसे पहले देखते हैं कि इंडिया में जो विलेज है वह रूरल सोसाइटी का यूनिट होता है। जो रूरल पीपल हैं वह विलेजेस में सेटल्ड होते हैं और ट्रेडिशनली विलेज का जो सेटलमेंट पैटर्न है उसको तीन टाइप्स में डिवाइड किया जाता है और बहुत सारे फैक्टर्स की वजह से ये जो patterns हैं ये चेंज भी हो रहे हैं। तो आइए देखते हैं वो patterns कौन-कौन से हैं। तो ट्रेडिशनल सेटलमेंट पैटर्न की बात करेंगे यहाँ पे, तो सबसे जो पहला सेटलमेंट पैटर्न आता है उसको हम बोलते हैं न्यूक्लिएटेड और द क्लस्टर्ड सेटलमेंट पैटर्न। यह most common type of the rural settlement है। यहाँ पे कॉम्पैक्ट और closely built up areas of houses देखने को मिलते हैं। मतलब जो वहाँ पे हाउसेज होते हैं वो कॉम्पैक्ट होते हैं, क्लोजली बिल्टअप होते हैं और जो जनरल लिविंग एरिया होता है वह जो सराउंडिंग फार्म्स है उनसे डिस्टिंक्ट और सेपरेटेड होता है। और इस तरह के जो सेटलमेंट्स होते हैं यह जनरली फर्टाइल एलुवियल प्लेन्स और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में पाए जाते हैं। तो fertile alluvial plains means north India का जो पैटर्न है, जो नॉर्थ इंडियन रिवर सिस्टम का जो एरिया है वो फर्टाइल एलुवियल प्लेन होता है। कभी-कभी जो लोग कॉम्पैक्ट विलेजेस में रहते हैं वो सिक्योरिटी और डिफेंस रीजंस के वजह से भी होते हैं। तो न्यूक्लिएटेड या क्लस्टर्ड सेटलमेंट सिस्टम जो है वह सिक्योरिटी या डिफेंस रीजन के वजह से भी यूज़ में आता है। कुछ एरियाज़ देखें जो इन रीजन्स की वजह से ये सेटलमेंट बनाते हैं, उसमें है Bundelkhand region of the central India and in the Nagaland. Rajasthan की बात करें तो यहाँ पे स्केर्सिटी ऑफ वाटर होती है, यहाँ पे पानी की कमी होती है, जो कि कॉम्पैक्ट सेटलमेंट सिस्टम को नेसेसिएट करता है, मतलब इसको ज़रूरी बनाता है कि कॉम्पैक्ट सेटलमेंट सिस्टम होना चाहिए। और, और ये क्यों होना चाहिए, जिससे कि जो भी अवेलेबल वाटर रिसोर्सेज हैं उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन हो सके।
तो ये हो गया न्यूक्लियर या फिर क्लस्टर्ड सेटलमेंट पैटर्न। नेक्स्ट है लीनियर सेटलमेंट पैटर्न। यहाँ पे जो हाउसेज होते हैं यह स्ट्रंग आउट होते हैं। स्ट्रिंग आउट का मतलब क्या होता है कि ये stretched out into a long line, एक लंबी लाइन होती है और उसके दोनों साइड में हाउसेज होते हैं और each surrounded by its own compound, और हर कोई अपने कंपाउंड से सराउंडेड होता है। लेकिन फिर भी यहाँ पे बहुत ही मुश्किल हो जाता है फिजिकली डिमार्केट करना एक विलेज को और दूसरे विलेज को, कि एक विलेज कहाँ ख़त्म हो रहा है और दूसरा विलेज कहाँ से स्टार्ट हो रहा है लीनियर सेटलमेंट पैटर्न में। और इस तरीके से ये जो सेटलमेंट पाया जाता है ये केरला में पाया जाता है, कोंकण एरिया में पाया जाता है और डेल्टा लैंड्स ऑफ बंगाल में पाया जाता है। जो थर्ड और लास्ट सेटलमेंट पैटर्न है वह है स्कैटर्ड और डिस्पर्स्ड सेटलमेंट पैटर्न। यह जो सेटलमेंट पैटर्न है यह आइसोलेटेड हट्स या जो हैमलेट्स ऑफ फ्यू हट्स होते हैं वो कि जो कि रिमोट जंगल्स या फिर स्मॉल हिल्स पे पाए जाते हैं। मीन्स कि यहाँ पे कुछ आइसोलेटेड हट्स होते हैं, कुछ एक दो हट्स होते हैं जो कि रिमोट जंगल्स या फिर स्मॉल हिल्स जो कि फार्म या पास्चर लैंड के साथ हो, जो कि स्लोप्स पे मिलते हैं। वहाँ पे जो फर्दर जो दो सेटलमेंट पैटर्न्स है उसको एस्टेब्लिश नहीं किया जा सकता है। तो ये जो सेटलमेंट है ये हमेशा जो है extremely fragmented nature of terrain पे ही मिलता है। तो जो हिली एरिया ऑफ मेघालय है, उत्तराखंड है, हिमाचल प्रदेश है, या जो highlands of Gujarat, Satpura range of Maharashtra है, वहाँ पे स्कैटर्ड या फिर डिस्पर्स्ड सेटलमेंट पैटर्न पाया जाता है। यहाँ पे पिक्चर में आप देख सकते हैं कि जो डिस्पर्स्ड सेटलमेंट सिस्टम है, जिस जो थर्ड वन है, यहाँ पे कुछ फ्रेगमेंटेड हाउसेज हैं। न्यूक्लिएटेड में देख सकते हैं कि यहाँ पे बंच ऑफ हाउसेज हैं जो कि एक दूसरे से एक दूसरे से क्लोजली रिलेटेड हैं। और लीनियर में देख सकते हैं कि एक लीनियर पैटर्न है जिसमें कि हाउसेज सेटल्ड हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे traditional settlement pattern in terms of social distance. अभी सोशल डिस्टेंस यहाँ पे डिफाइन करता है कास्ट को। तो जो सोशल डिस्टेंस है वो बेसिकली मेंटेन किया जाता था between the upper and the lower caste. और इस तरीके से जो ट्रेडिशनल पैटर्न सिस्टम हुआ था विलेज सिस्टम में, उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो जो कास्ट स्ट्रेटिफाइड सिस्टम है उसने एक बहुत ही ह्यूज रोल प्ले किया है settlement pattern of Indian villages में। अब ये कास्ट स्ट्रेटिफाइड सिस्टम क्या है कि जो सोसाइटी डिवाइडेड है into the four divisions, that is the Brahmanas, Kshatriyas, Shudras and Vaishyas, तो इसको ये स्टेब्लिश करता है। अगर हम बेतेली की बात करें तो उन्होंने स्टडी किया था तंजोर विलेज को और उन्होंने पाया कि जो कास्ट स्टेटस है वो डिक्लाइन होता है from north to south of the village. Means एक विलेज है जिसमें अगर नॉर्थ से साउथ जाएंगे तो जो कास्ट स्टेटस है वह डिक्लाइन होता हुआ नजर आएगा। मीन्स कि नॉर्थ में जो हायर कास्ट है वो एग्जिस्ट करेगी और जो साउथ होगा वहाँ पे जो लोअर कास्ट होगी वो एग्जिस्ट करेगी।
और इस लेवल पे हम देखें तो जो अनटचेबल्स होते हैं, जिनको माना जाता था the lowest most group in the caste stratified system, वो आउटस्कर्ट्स पे रहते थे विलेज के, मीन्स कि एकदम बाहरी जगह पे रहते थे। अब इस ट्रेडिशनल सिस्टम में कुछ चेंजेस आ गए हैं और वो चेंजेस क्या आए हैं कि जो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन है इसकी वजह से जो न्यूक्लिएटेड सेटलमेंट है उसका एक्सपेंशन हुआ है। पॉपुलेशन बढ़ी है तो जो घरों की संख्या है वो धीरे धीरे बढ़ती गई है। जो अर्लियर अन अनकल्टिवेटेड एरिया थे, जिस जिन खेतों पे खेती नहीं की जा सकती थी, उनको खेती में लाया जा रहा है, जिससे कि नए न्यूक्लिएटेड सेटलमेंट्स का इमरजेंस हो रहा है। जैसे कोई एरिया है, वहाँ पे कोई भी खेती नहीं हो रही है, लेकिन उस अनकल्टिवेटेड एरिया को धीरे धीरे खेती में लाया जाने लगा, वहाँ पे कल्टीवेशन स्टार्ट कर दिया गया। इसकी वजह से वहाँ लोगों ने रहना स्टार्ट कर दिया और धीरे धीरे वह एक नया न्यूक्लिएटेड सेटलमेंट पैटर्न बन जाता है। फिर रिवर लिंकिंग या कैनल प्रोजेक्ट्स की वजह से बहुत सारे लीनियर सेटलमेंट्स इमर्ज हुए हैं। रिवर के किनारे या उस कैनल के किनारे लोगों ने रहना स्टार्ट कर दिया है और यह जो सेटलमेंट है वो है लीनियर सेटलमेंट। जैसे कि आगरा कैनल की बात कर ले या फिर यमुना कैनल की बात कर लें जो कि दिल्ली के पास में है। जो नए रोड से हाईवेज़ बन रहे हैं, इसकी वजह से भी लीनियर सेटलमेंट का पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है। आजकल नए नए हाईवेज़ बन रहे हैं, नए नए रोड्स बन रहे हैं, तो धीरे धीरे उन जो रोड्स हैं उसके किनारे लोग रहना स्टार्ट कर दिए हैं। वहाँ पे शॉप्स या फिर कुछ कनेक्टिविटी के लिए लोगों ने एक लीनियर सेटलमेंट को स्टार्ट कर दिया है। अर्बनाइजेशन की वजह से अर्बन रूरल फ्रिंज देखने को मिलता है, जो कि ज्वाइन कर रहा है रूरल और अर्बन एरियाज़ को। अब ये अर्बन रूरल फ्रिंज क्या होता है? तो एक ट्रांजिशन जोन होता है between the rural and the urban areas. और ये ट्रांजिशन जोन क्या इंक्लूड करता है? इंडस्ट्रीज़ को, रेजिडेंशियल डेवलपमेंट्स को। इससे क्या हो रहा है कि रूरल और जो अर्बन एरियाज़ हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट हो रहे हैं। अगर इसका एग्जांपल देखें तो Pune and the surrounding villages की हम बात कर लें तो पुणे से जो सराउंडिंग विलेजेस हैं वो कनेक्ट हो रहे हैं due to the transition zone and that is the industries and the residential development. Next is the conurbation. Conurbation क्या होता है? एक रीजन होता है जो कि number of cities, large towns और अदर अर्बन एरियाज को इंक्लूड करता है। यह पॉपुलेशन ग्रोथ और फिजिकल एक्सपेंशन की वजह से होता है, जो कि मर्ज होता है to form one continuous urban और द इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एरिया. तो कॉन्यूर्बेशन क्या हो गया कि यहाँ पे बहुत सारी सिटीज़ हो गई, लार्ज टाउन्स हो गए, अर्बन एरियाज हो गए, और ये सारे चीज़ें मिल करके एक कॉन्टिन्यूस अर्बन या इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एरिया बनाते हैं। मीन्स ये सारी चीज़ें मिल करके एक बहुत बड़ा एरिया बनाती हैं, जो कि एक एक बहुत बड़ा अर्बन एरिया या इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियली डेवलप्ड एरिया हो जाता है, जैसे कि एनसीआर रीजन जो है दिल्ली का। तो इस टर्म को हम बोलते हैं कॉन्यूर्बेशन।
नेक्स्ट हम देखेंगे कि सोशल डिस्टेंस है in the form of settlement pattern वो डिक्रीज हो रहा है। ये मेन टॉपिक पे आ जाते हैं। तो जो सोशल डिस्टेंस है जो कि कास्ट सिस्टम की वजह से क्रिएट हो रहा था वह धीरे धीरे कम हो रहा है जो upper and the lower caste है उसके बीच में। और जैसे कि गवर्नमेंट फ्लैट्स या अपार्टमेंट्स या प्राइवेट कंस्ट्रक्शंस एक्सेट्रा, तो इसकी वजह से लोग जो हैं वो एक दूसरे का कास्ट जाने बिना, एक दूसरे के बीच कोई डिस्क्रिमिनेशन के बिना वो एक ही गवर्नमेंट फ्लैट्स या अपार्टमेंट्स में रह रहे हैं या प्राइवेट कंस्ट्रक्शंस में रह रहे हैं। यहाँ पे हमें कोई भी social distance between the caste नहीं देखने को मिलता है। तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि बहुत सारे फैक्टर्स हैं जैसे urbanisation, modernisation, developmental projects, secularisation. इसी वजह से जो ट्रेडिशनल सेटलमेंट पैटर्न इंडिया में है वो बहुत तेज़ी से चेंज हो रहा है। नेक्स्ट हम देखेंगे agrarian relations in the Indian village. तो जो Indian village है इसका जो सोशल सिस्टम है वो हमें एक ट्रायंगल के थ्रू देखने को मिलता है। और इस ये जो ट्रायंगल है ये कंसिस्ट करता है कास्ट सिस्टम को, जॉइंट फैमिली को और विलेज ऑर्गेनाइजेशन को, जो मेनली पेजेंट्री को रिप्रेजेंट करता है। तो एक बहुत ही डोमिनेंट प्रोपोर्शन का जो, जो प्रोपोर्शन ऑफ इंडियन पॉपुलेशन है वो इस ट्रायंगल में रहता है और इसमें कोई भी चेंज सोशल चेंज को लीड करता है। अगर हम Agrarian relations की बात करें इंडियन विलेजेस में तो ये प्रोडक्ट ऑफ दिस ट्रायंगल होते हैं। मीन्स कि Agrarian relation Indian village में इन तीनों चीज़ें कास्ट सिस्टम, जॉइंट फैमिली और विलेज ऑर्गेनाइजेशन और प्रेजेंट्री इसके प्रोडक्ट को दिखाता है, इनके कॉम्बिनेशन को दिखाता है। Agrarian relations की बात कर लें तो जो कास्ट और क्लास है ये Agrarian relations में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अकॉर्डिंग टू के एल शर्मा, इन्होंने बताया कि जो कास्ट है वह कुछ क्लास के एलिमेंट्स को इनकॉर्पोरेट्स करता है और जो क्लास है उसके पास कुछ कास्ट के एलिमेंट्स होते हैं। तो इस तरीके से कास्ट और क्लास एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है और इस तरीके से जो दो सिस्टम्स हैं इनको सेपरेट नहीं किया जा सकता है। तो ये स्टेटमेंट दिया था के एल शर्मा ने। Around 70% of the Indian population है वो विलेजेस में रहती है अकॉर्डिंग टू द सेंसस 2011, जिसमें से कि रफली 64% जो लोग हैं वो एग्रीकल्चर में इंगेज्ड हैं। तो इस तरीके से जो कास्ट रिलेशन है वह जजमानी सिस्टम के थ्रू मैनिफेस्ट किया गया है। अब जजमानी सिस्टम क्या होता है? तो जजमानी सिस्टम जो होता है यह एक इंटरडिपेंडेंसी होती है अमंग द कास्ट, और इसकी वजह से हमें ऑक्यूपेशनल स्पेशलाइजेशन देखने को मिलता है, जो कि कास्ट सिस्टम का एक इंपॉर्टेंट फीचर है। अब जजमानी सिस्टम में हर कास्ट ग्रुप एक स्टैंडर्डाइज्ड सर्विस की एक्सपेक्टेशंस की जाती है, जो अदर कास्ट के फैमिलीज़ या हर कास्ट के फैमिलीज़ के पास एक स्पेशल सर्विस होती है जो उसको डिलीवर करता है इस जजमानी सिस्टम में। जनरली देखा जाए तो यहाँ पे exchange of goods and services होती हैं between the land owning higher caste. यहाँ पे दो ग्रुप्स देखने को मिलता है, एक होता है लैंड ओनिंग हायर कास्ट और दूसरा होता है लैंडलेस लोअर कास्ट। यहाँ पे इन दोनों ग्रुप्स के बीच में exchange of goods and services होती हैं। यहाँ पे एक पैटर्न क्लाइंट रिलेशनशिप देखने को मिलता है बिटवीन द जजमान, जो कि सर्विस रिसीवर होता है या जिसे क्लाइंट बोलते हैं, और प्रोजन या जिसे कामिन भी बोलते हैं, जो कि सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं। तो जजमान जो होते हैं ये लैंड ओनिंग हायर कास्ट होते हैं और प्रोजन जो होते हैं वो एक लैंडलेस सर्विस कास्ट होती है, जैसे कि washer, tailor, cobbler, carpenter, barber etcetera. अब इस जजमानी सिस्टम में कुछ चेंजेस आ रहे हैं। अब ये चेंजेस क्या हैं कि it has now weakened due to the government efforts. तो गवर्नमेंट के एफर्ट्स से ये चीज़ें अब कमज़ोर पड़ गई हैं। लोअर कास्ट के स्टेटस को रेज किया है और अर्बनाइजेशन का इम्पैक्ट यहाँ पे देखने को मिला है। ये चीज़ें गवर्नमेंट के एफर्ट से हुई हैं। जो ऑक्यूपेशंस अडॉप्ट किए गए हैं विलेज पीपल के द्वारा वो हेरिडिटरी अब नहीं रहे। पहले जो जजमानी सिस्टम थी उसमें क्या होता था, ये चीज़ें जो हैं वो हेरिडिटरी होती थी कि जो पिता ने किया वो उसका बेटा भी वही काम करेगा, एक स्पेशल सर्विस को ही डिलीवर करेगा। और ये चीज़ें थी कास्ट सिस्टम के बेस पे। एक अगर धोबी है उसका जो बेटा है वो धोबी ही बनेगा, अगर एक कारपेंटर है तो उसका बेटा कारपेंटर ही बनेगा। लेकिन अब ये चीज़ें धीरे धीरे बदल रही हैं। अब जो पेमेंट फॉर सर्विसेज हैं लोअर कास्ट के द्वारा वो अब काइंड में नहीं लिया जा रहा है। पहले किसी भी तरह का कैश पेमेंट नहीं होता था जजमानी सिस्टम में। लोग चावल, गेहूँ इसके फॉर्म में अपने वेजेस को लेते थे, अपने पेमेंट्स को लेते थे, लेकिन अभी ये मोस्टली कैश पेमेंट होता है। नेक्स्ट हम देखेंगे classes in the agrarian relations में। तो जो लैंड रेवेन्यू सिस्टम है अंडर द कॉलोनियल रूल, इसने क्लास स्ट्रक्चर को राइज किया है Indian villages में। As per the Daniel Thorner तीन तरह के क्लासेज होते हैं। जो सबसे पहला क्लास होता है वो होता है लैंड ऑनर, जिसको मालिक बोला जाता है, और ये अपर कास्ट लैंड ऑनर्स होते हैं और इनके पास पीजेंट्स और लेबरर्स होते हैं जो इनकी खेतों पे काम करते हैं, और ये जनरली डोमिनेंट कास्ट से बिलोंग करते हैं, like Thakurs in the North India and the Vokkaligas in the Mysore. जो सेकंड क्लास है वो है वर्किंग पीजेंट या जिसे किसान बोलते हैं। ये स्मॉल साइज्ड लैंड ओनर्स हैं जो कि एक टेनेंट्स की तरह काम करते हैं बिग फार्म पे, और ये बिग फार्म्स किसके होते हैं, जो मालिक होते हैं उनके। तो ये जो वर्किंग पीजेंट्स हैं, किसान हैं, ये स्मॉल साइज्ड लैंड ओनर्स होते हैं और ये मालिक के फार्म्स पे, बिगर फार्म्स पे टेनेंट्स की तरह काम करते हैं और यह मिडिल लेवल कल्टीवेटर्स या आर्टिसन कास्ट से बिलोंग करते हैं। जो थर्ड क्लास आती है वो होती है एग्रीकल्चर लेबर्स, जिसको मजदूर बोला जाता है, और ये लैंडलेस ग्रुप होता है जिनके पास कोई भी ज़मीन नहीं होती है और ये इनका जो प्राइमरी वर्क होता है ये दूसरों के खेतों पे ही काम करना होता है और जनरली ये ट्रेडिशनली लैंडलेस कास्ट से ही आते हैं या फिर ये शेड्यूल्ड कास्ट से आते हैं। तो इस तरीके से according to the Daniel Thorner ये एग्रेरियन सोसाइटी में क्लास डिवीज़न था। नेक्स्ट हम देखेंगे change in the agrarian social structure in the post independence India. तो जो पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया में जो एग्रेरियन सोशल स्ट्रक्चर में चेंजेस आए उसके लिए कुछ फैक्टर्स थे जो कि इन चेंजेस को लेके आए। पहला हुआ लैंड रिफॉर्म्स। तो लैंड रिफॉर्म्स क्या था कि इक्विटेबल रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंड था with, with the aim to increasing the productivity and the decreasing the poverty. जो दूसरा फैक्टर था वो था रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम, और जो थर्ड था वो था नेशनल मूवमेंट, जिसमें कि हम पी-, पीजेंट मूवमेंट्स को हम देख सकते हैं कि बहुत सारे पीजेंट मूवमेंट्स हुए जिसकी वजह से ये चीज़ें चेंज हुई हैं। अब हम देखेंगे significant trends in the social mobility and the transformation in the rural India. तो जो सोशल मोबिलिटी और जो ट्रांसफॉर्मेशन का ट्रेंड्स रहा है वो क्या कह रहा है कि ये जो एफर्ट्स लिए गए लैंड रिफॉर्म्स के लिए या रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के लिए, इसमें एक ट्रेंड्स हमें देखने को मिला, जैसे कि वाइड गैप रहा between the land reforms ideology, जो लैंड रिफॉर्म के लिए आइडियोलॉजी बनाई गई थी, एक्चुअली जो रूल्स बनाए गए थे और जो इम्प्लीमेंट्स किए गए थे वहाँ पे एक हमें वाइड गैप देखने को मिलता है। जो लैंड रिफॉर्म हुआ इसकी वजह से जो रिच पीजेंट्स थे उनकी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी बढ़ गई, जो क्लास इनइक्वालिटीज़ थी between the upper and the lower strata वो और बढ़ गई, जो रूरल सोशल सिस्टम है उसमें टेंशन और इंक्रीज हो गई ड्यू टू द इनइक्वालिटीज़। तो इस तरीके से ये ट्रेंड देखने को मिला। मार्केट इकोनॉमी थी उसका पेनिट्रेशन बढ़ता गया रूरल इंडिया में और इसकी वजह से जजमानी सिस्टम में डिक्लाइन देखने को मिलता है और इस डिक्लाइन को हम देख सकते हैं कुछ विलेज स्टडीज़ के द्वारा। तो सबसे पहले हम देखेंगे चांद एंड श्रीवास्तव ने 2014 में स्टडी किया था जामगोड़ विलेज मध्य प्रदेश का, और उन्होंने पाया कि जो कामिंस हैं, जो लोअर स्ट्रेटा के लोग हैं, वो अब कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड वेज एम्प्लॉयमेंट की बात कर रहे हैं rather than the payment in the kind. तो उनको काम करने से पहले एक कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड वेज एम्प्लॉयमेंट चाहिए।
और ये इस तरीके से जजमानी सिस्टम में डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। जो तिलचे थे इन्होंने 2016 में स्टडी किया और उन्होंने बताया कि जो पटीदार ऑफ द सुंदराना विलेज है जो कि गुजरात में है, वहाँ पे जो ट्रेडिशनल, जो ट्रेडिशनली एग्रीकल्चरल कम्युनिटी है वो Globalisation की वजह से अपने आप को एग्रीकल्चर से फ्री कर लिया है through the education, employment, immigration to the urban areas, और इस तरीके से वो इस जजमानी सिस्टम से दूर हट रहे हैं। और क्लास स्ट्रक्चर के रिस्पेक्ट में अगर बात करें तो योगेंद्र सिंह और पीसी जोशी ने भी नोट किया कि जो फ्रीडम स्ट्रगल है इसने एक बहुत ही रेडिकल Agrarian आइडियोलॉजी को लाया है और कल्मिनेट किया है in the land reforms of the post independence era. तो ये था कुछ विलेज स्टडीज़ जिसके थ्रू हमने ये जाना कि कैसे जजमानी सिस्टम में डिक्लाइन हुआ है। नेक्स्ट हम देखेंगे village, Indian village as little republic. ये कॉन्सेप्ट कॉलोनियल रूल में दिया गया था कि जो इंडिया है वो एक नेशन ऑफ विलेजेस है। यहाँ पे 70% जो पॉपुलेशन है वो लगभग 6 लाख गाँव में रहती है अकॉर्डिंग टू द सेंसस 2011। एनरे बेटेले के द्वारा ये बताया गया कि जो विलेजेस होते हैं ये basic unit of the Indian civilization होते हैं। अब ये कॉलोनियल व्यू क्या था कि जो अर्ली नाइनटीथ सेंचुरी था उसमें ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन ने देखा कि जो Indian villages हैं वो एज अ लिटिल रिपब्लिक्स हैं। तो ये कॉन्सेप्ट जो है वो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा दिया गया था। उन्होंने कंसीडर किया कि जो Indian village है वह क्लोज्ड और सेल्फ सफिशिएंट सिस्टम है। इसका मतलब यह है कि वहाँ पे सारी ज़रूरतें पूरी हो जाती हैं Indian village सिस्टम में, और इसे किसी भी अदर विलेज या अदर अर्बन एरिया से कोई भी ट्रेड रिलेशन इस्टेब्लिश करने की ज़रूरत नहीं होती है। मेटकॉफ ने बताया कि ये एक simple form of self government है और ये ऑलमोस्ट आइसोलेटेड है from the higher political authorities से, except for the purpose of the revenue collection. तो यहाँ पे सेल्फ गवर्नेंस देखने को मिलता है और ये जो हायर पॉलिटिकल अथॉरिटीज़ हैं इससे ये ऑलमोस्ट आइसोलेटेड हैं, लेकिन एक एक्सेप्शन है, वो है रेवेन्यू कलेक्शन, कलेक्शन के पर्पज़ से इन हायर पॉलिटिकल अथॉरिटीज़ से इनको कनेक्ट रहना पड़ता है। पोस्ट कॉलोनियल व्यू क्या आया? तो पोस्ट इंडिपेंडेंस में जो एंथ्रोपोलॉजिकल स्टडीज़ हुई उन्होंने रिवील किया कि जो Indian villages हैं वह पार्ट ऑफ वाइडर सोसाइटी थे और सिविलाइजेशन थे, ना कि लिटिल रिपब्लिक्स थे, जैसा कि जो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन था उसने बताया था। ऑस्कर लेवाइस ने स्टडी किया था रानी खेरा विलेज और अदर नॉर्थ Indian villages को, और उन्होंने पाया कि हर विलेज जो है वो एक दूसरे विलेज से लिंक्ड है। यहाँ पे कोई भी आइसोलेशन देखने को या क्लोज सिस्टम देखने को नहीं मिल रहा है।
तो ये लिंक्ड है अदर विलेजेस से, टाउन से, सिटीज़ से through a complex web of the social relationships. तो यहाँ पे एक complex web of social relationships देखने को मिलता है rather than the closed and the isolated system. और ये जो रिलेशंस जो हैं ये कास्ट के बेस पे हैं, किनशिप के बेस पे हैं, मैरिज के बेस पे है, ऑक्यूपेशन के बेस पे है, रिलीजन के बेस पे है, एडमिनिस्ट्रेटिव या फिर पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस के बेस पे है। तो इस तरीके से इस टर्म को ऑस्कर लेवाइस ने रिफर किया एज द रूरल कॉस्मोपॉलिटनिज्म। फिर मैकिम मैरियट ने स्टडी किया था किशनगढ़ी विलेज को और इन्होंने ऑब्जर्व किया कि interplay of the little and the great tradition देखने को यहाँ मिल रहा है कि यहाँ पे लिटिल ट्रेडिशन और ग्रेट ट्रेडिशन के बीच में एक इंटरप्ले एग्जिस्ट करता है। और जो प्रोसेस ऑफ यूनिवर्सलाइजेशन या पैरोकलाइजेशन है ये प्रूफ है कि इंडियन विलेजेस और जो लार्जर रीजनल सेंटर्स हैं उनका इंटरेक्शन कैसे हुआ है, ये इसकी हिस्ट्री को बताता है। तो ये जो टॉपिक्स हैं लिटिल और ग्रेट ट्रेडिशन, यूनिवर्सलाइजेशन, पैरोकलाइजेशन, ये प्रीवियस लेक्चर्स में डिस्कस किए जा चुके हैं, आप वहाँ से जाकर के उसको रेफर कर सकते हैं। एम एन श्रीनिवास ने साउथ इंडिया में एक विलेज स्टडी को कंडक्ट किया और उसके बाद उन्होंने बताया कि विलेजेस जो हैं वो ऑब्जर्वेशन सेंटर्स हैं to study the social processes occurring in the great parts of the India. तो विलेजेस को एज अ ऑब्जर्वेशन सेंटर्स इन्होंने कंसीडर किया था। आज के टाइम पे मॉडर्नाइजेशन की वजह से जो विलेजेस हैं वह अर्बन सोसाइटीज़ के और क्लोज आते जा रहे हैं और कुछ विलेजेस तो डायरेक्टली ग्लोबल सप्लाई चैन में या सेंटर्स में इंक्लूड होते जा रहे हैं। तो इस तरीके से जो, जो कॉन्टिन्यूटी और इंटीग्रेशन है between the villages and the wider units of the Indian society यह वेल रिकॉग्नाइज्ड है और जो कॉलोनियल व्यू था लिटिल रिपब्लिक्स का वो अब डिस्कार्ड किया जा रहा है कि इंडियन सोसाइटी जो है, इंडियन विलेज जो है वह लिटिल रिपब्लिक नहीं है बल्कि ये एक कॉन्टिन्यू और इंटीग्रेटेड सिस्टम है। इंडियन पेजेंट्री की बात करेंगे तो जो पेजेंट्री सोसाइटी होती है वह एक स्मॉल स्केल सोशल ऑर्गेनाइजेशन होता है जो कि पीजेंट्स के द्वारा डोमिनेटेड होता है और इस सोसाइटी को पीजेंट सोसाइटी बोला जाता है। क्रोबर के हिसाब से यह एक स्मॉल सोसाइटी होती है जो कि एक लार्जर सोसाइटी पे डिपेंडेंट होती है। तो ये चीज़ बताया था क्रोबर ने। फॉस्टर के हिसाब से जो पेजेंट्री है यह एक हाफ सोसाइटी है जो कि कल्टीवेटिंग क्लास को इंक्लूड करती है। रॉबर्ट रेडफील्ड ने पीजेंट सोसाइटी को बताया कि यह फॉक और अर्बन कम्युनिटीज़ के बीच में आता है। फॉक मीन्स जो विलेज सिस्टम हो गया और अर्बन कम्युनिटी, इसके बीच में पेजेंट्री सोसाइटी एग्जिस्ट करती है। और इन्होंने कुछ पेजेंट्स के फीचर्स बताए। ये जो पेजेंट्स होते हैं ये हाईली रिवरेंट एटीट्यूड रखते हैं towards the land. Reverent means कि इनका एक डीप सोलमन रिस्पेक्ट होता है लैंड्स की तरफ। एग्रीकल्चर को जो है एक नोबलिस्ट और आइडियल जॉब कंसीडर करते हैं और इन्होंने प्रोनाउंस्ड कर दिया है इंडस्ट्रियस एटीट्यूड को और इन्होंने एक फर्म बिलीफ रखा है डिग्निटी ऑफ लेबर में। जो लैंड और एग्रीकल्चर हैं ये मेन सोर्सेज ऑफ लाइवलीहुड हैं और ये इनके लाइफ के सारी ज़रूरतों को पूरी करते हैं। फैमिली जो है वो प्राइमरी यूनिट है सोशल ऑर्गेनाइजेशंस का और यह एक डिस्टिंक्टिव ट्रेडिशनल कल्चर को मेंटेन करते हैं अपने डे टू डे लाइफ में और ये यूजुअली डोमिनेटेड होते हैं आउटसाइडर्स के द्वारा। यहाँ पे कुछ आउटसाइडर्स हमें देखने को मिलेंगे ही। फिर अगर हम यहाँ पे विलेज सिस्टम के ट्रायंगल की बात करेंगे, जो कि मैंने प्रीवियसली भी डिस्कस कर लिया है, यहाँ पे इन चीज़ों को फिर से रिकैप कर रहे हैं। यहाँ पे कास्ट सिस्टम देखने को मिलता है, जॉइंट फैमिली देखने को मिलती है और विलेज ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलता है, जिसे कि हम पेजेंट्री भी बोलते हैं। यहाँ पे एक बात ध्यान रखें कि जो स्मॉल स्केल सोशियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन होता है जिसमें कि पीजेंट्स डोमिनेट करते हैं, इसको पेजेंट्री बोला जाता है। और इसके हमने डेफिनेशंस हमने स्टार्टिंग में देखे इस, इस टॉपिक के कि एल क्रोबर ने बताया कि पीजेंट जो है वो पार्ट ऑफ सोसाइटी होते हैं with the dependence on the large society. तो ये लार्ज सोसाइटी पे ये डिपेंडेंट होते हैं। फॉस्टर ने और रेडफील्ड ने बताया था कि पेजेंट्री जो है एक हाफ सोसाइटी होता है और फॉस्टर ने भी यह भी बताया था कि इस तरीके से जो पीजेंट है वो एक हाफ सोसाइटी है और यह कल्टिवेटिंग क्लास से बनी हुई है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कास्ट सिस्टम है, यहाँ पे इसको दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। अगर विलेज के हिसाब से देखें कास्ट सिस्टम को तो यहाँ पे हम पीजेंट्स देखते हैं और अगर का अर्बन एरियाज़ के हिसाब से देखें तो यहाँ पे हमें अपर क्लास देखने को मिलता है। अब हम देखेंगे globalisation of the Indian villages के बारे में। तो as per the Anthony Giddens, इन्होंने रिफर किया कि जो ग्रेजुअल इंटीग्रेशन है इकोनॉमीज़ का, सोसाइटीज़ का, वह अराउंड द वर्ल्ड हमें देखने को मिलता है। इंडिया में एक इकोनॉमिक पॉलिसी आई थी 1991 में, वह बहुत ही ग्रैब इम्पैक्ट डाला ग्लोबलाइजेशन का इंडिया में। तो इंडिया में ग्लोबलाइजेशन की शुरुआत जो है वह 1991 के बाद से हमें देखने को मिलता है। जो ग्लोबलाइजेशन का मार्केट है वह इंक्लूड करता है कॉर्पोरेटाइजेशन को, जिसकी वजह से कॉमर्शलाइजेशन बढ़ा, कॉमोडिफिकेशन बढ़ा और इस तरीके से हमें चेंजेस जो है सोसाइटी में देखने को मिली। जो इंडियन विलेजेस हैं ये कैरेक्टराइज्ड हैं by the triangle of the joint family, caste system and the subsistence economy, जो कि पॉजिटिवली या नेगेटिवली इम्पैक्ट हुए हैं by the various factors and the forces of the globalisation. तो इंडियन विलेज के जो ट्रायंगल्स हैं वो ग्लोबलाइजेशन से इम्पैक्ट हुए हैं और ये जो ट्रायंगल है वह ज्वाइंट फैमिली ग्लोबलाइजेशन से इम्पैक्ट हुआ है, कास्ट सिस्टम ये भी इम्पैक्ट हुआ है और subsistence economy means production is equal to consumption ये भी इम्पैक्ट हुआ है। तो इस तरीके से विलेज स्टडीज़ को देखा जा सकता है कि यह इमेंस रहा है इम्पैक्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन को ट्रेस करने में ऑन द Indian village.
और इस तरीके से हमें कुछ बिलो केस स्टडीज़ भी देखने को मिलती है। तो ये जो केस स्टडीज़ थे ये हमने पीछे भी डिस्कस किया था, लेकिन जब भी आप अगर क्वेश्चन आता है तो आपको इन स्टडीज़ को मेंशन करना पड़ेगा। तो मैंने दोबारा यहाँ से इन चीज़ों को लिख दिया है कि इससे आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो तिलचे ने स्टडी किया था पटीदार्स ऑफ सुंदराना विलेज गुजरात में, और यहाँ पे हमने देखा कि जो एग्रीकल्चर कम्युनिटीज़ थी उन्होंने खुद को फ्री कर लिया था एग्रीकल्चर से और through the education, employment and the immigration to the urban areas. फिर चांद एंड श्रीवास्तव ने स्टडी किया था Jamgod village in the MP, और यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयमेंट की बात देखने को मिली थी। सिम्पसन ने तो 2016 में स्टडी किया और इन्होंने देखा कि एक नया कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल रहा है एग्रीकल्चर और non agriculture way of the rural life में, और ये चीज़ें हो रही हैं due to the market economy, modern education and improved access to the civic amenities. तो इस तरीके से जो frames of reference for the villagers हैं ये चेंज हो चुके हैं, और जो संस्कृताइजेशन का कॉन्सेप्ट था वो अब नो लॉन्गर एक मेजर अट्रैक्शन रह गया है। अब हम फैक्टर्स एंड फोर्सेस देखेंगे ग्लोबलाइजेशन में कौन कौन से फैक्टर्स या फोर्सेस हैं जो ग्लोबलाइजेशन इंप्लीमेंट करते हैं। Market economy, monetization, mechanization and the technological innovations, इसकी वजह से हमें ग्लोबलाइजेशन देखने को मिलता है। फिर देखेंगे modernization and the westernization and the secularization. फिर है liberalization of the economy and the capitalistic economy. फिर है अर्बनाइजेशन एंड द इंडस्ट्रियलाइजेशन। फिर है expanding means of the transportation and the communication. Next हम देखेंगे constitutional provisions and the land reforms, and next है इमरजेंस ऑफ द एसोसिएशंस। तो ये हैं factors and the forces of the globalization. अब हम मेजर चेंजेस या इसके इम्पैक्ट्स देखेंगे। जो नेचर ऑफ एग्रीकल्चर था ये कैसे बदल गया, तो यहाँ पे हमें कैश क्रॉप देखने को मिल गया और मार्केट ओरिएंटेड एग्रीकल्चर देखने को मिल गया। जो एरियाज थे अंडर कल्टीवेशन वो बढ़ गए, लेकिन जो areas under the food crops थे वो डिक्रीज हो गए। तो लोग जो है वो फूड क्रॉप से कैश क्रॉप पे शिफ्ट हो गए, और इसकी वजह से एरिया अंडर कल्टीवेशन तो बढ़ा, लेकिन जो एरिया अंडर फूड क्रॉप था वो डिक्रीज हो गया, और इसकी वजह से हमें फूड सिक्योरिटी के लिए थ्रेट्स देखने को मिलता है। और यह बताया था एम एस स्वामीनाथन ने, जिनको फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन बोला जाता है। फिर जो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ थी उसमें डाइवर्सिफिकेशन देखने को मिला, जैसे कि पोल्ट्री, फिशरी, पिगरी चीज़ें हमें देखने को मिल गई। Modernization of the agriculture practices हो गया, high yield variety of seeds आ गई, फर्टिलाइजर्स आ गया, पेस्टिसाइड्स आ गए। फिर यहाँ पे जो सुसाइडल टेंडेंसीज हैं भी इंक्रीज हो गई। ये इंक्रीज किस वजह से हो गई? क्योंकि जो एग्रीकल्चरल इनपुट कॉस्ट था वो बढ़ गया, क्लाइमेटिक, क्लाइमेटिक चेंजेस होने लग गए, जिसकी वजह से फसल बर्बाद होने लग गई और किसानों को लॉस होना स्टार्ट हो गया। अब हम देखेंगे changes in the economy overall. तो जो एग्रीकल्चरल वर्कर्स थे तो वो माइग्रेट करने लगे अदर स्टेट्स में, और जो रूरल एरियाज़ में थे वो अर्बन माइग्रेशंस करने लगे। जो products of the rural based craftsman था या जो वुमेन ऑर्गेनाइजेशंस था वो सुपरसीड हो गया मार्केट बेस्ड इंपोर्टेड गुड्स के द्वारा, और यहाँ पे कंजम्पशन बेस्ड ओरिएंटेड लाइफस्टाइल देखने को मिलने लगा। फिर changes in the caste system की बात करेंगे तो यहाँ पे एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी हो गया, occupation free caste system structure देखने को मिला, ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी एक्सोगेमी देखने को मिला, फैमिली सिस्टम जो है वो जॉइंट से न्यूक्लियर हो गई। रूरल एटीट्यूड की बात करें तो यहाँ पे लोग जो है वो कंज्यूमरिज्म देखने को मिला, इंडिविजुअलिज्म देखने को मिला, और जो रूरल कोहेसिवनेस था वो भी डिक्रीज होने लगा, और लोगों के बीच में जो फेस टू फेस इंटरेक्शन था इंटरेक्शन था वो भी कम होने लगा। मास मीडिया की बात करें तो यहाँ पे अवेयरनेस बढ़ गई लोगों के बीच में। मैरिज सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे इंडिविजुअल अफेयर्स देखने को मिलने लगा institute of the group affairs. और किनशिप की बात करें तो यहाँ पे नॉन किन्स रिलेशंस ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने लगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही। Thank you for watching this video. जय हिंद।